आज Sangeeta Cooking में बनने जा रहा है बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बैंगन का पकौड़ा, वो भी स्टफ्ड। आपने कभी ऐसा यूट्यूब देखा है तो ठीक है, मुझे बताएंगे, और नहीं तो आप देख के बनाइए और ये कैसा बना ये ज़रूर बताएंगे। तो इसके लिए हमने क्या किया, पहले दो उबले हुए आलू लिए, उसे अच्छी तरह से मैश कर दिया। आप ग्रेटर से ग्रेट नहीं करेंगे, नहीं तो वो चिपचिपाहट आ जाएगा। और उसमें हमने डाल दिया हाफ टेबल स्पून चाट मसाला, हाफ टेबल स्पून अजवाइन, और उसी में हमने डाल दिया वन टेबल स्पून जीरा का पाउडर, और टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला और वन पीच हमने इसमें हल्दी डाला और धनिया की पत्ती और दो हरी मिर्च काट के डाल दिया। और अब इसे हमें अच्छी तरह से मिला देना है। तो ये लीजिए, हम इसे पहले मिला देते हैं। तो इसमें मिला दिया और ध्यान रखना है कि अभी हमने नमक नहीं डाला, ये अच्छी बढ़िया से मिला के फिर हम नमक डालेंगे। और नमक डाल के और जितना जल्दी हो सकता है हम उसे बैंगन के अंदर स्टफ कर भर देंगे, नहीं तो उसमें से पानी निकल जाएगा। तो अब हमने इसमें नमक डाला और नमक डाल के भी हम इसे मिला देंगे। बहुत ही आसान तरीका है बनाने का, लेकिन बिल्कुल अलग तरीके का ये पकौड़ा बन के निकलेगा। जो बैंगन का बहुत, वैसे भी बंगाल में बैंगन के पकौड़ा लोग बहुत पसंद करते हैं, पर आप देखिए एक नए तरीके से मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए, हमने एक बाउल में पानी लिया और उसमें हाफ टेबल स्पून नमक डाल दिया। और अब मैं आपको बैंगन काट के दिखाती हूँ, पर एक बात का ध्यान रखेंगे, जब मैं सारी तैयारी कर ली और बैंगन जब हमने काटा तो उसके अंदर बहुत बीज थे, तो हमारी मजबूरी थी, हमने बना लिया। पर आप ध्यान से ऐसे बैंगन लीजिएगा जिसके अंदर बीज ना हो। और ये मैं पता ही नहीं चला कि इसके अंदर इतना बीज है, फिर भी मैंने बना दिया। खाने में ख़राब तो नहीं लग रहा था, पर इतने बीज भरे बैंगन अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसे पतले पतले स्लाइसेस हमने काट के और उसी पानी में हम डालते जाएंगे, ताकि जो बैंगन है वो नमक को ऑब्जर्व कर लेगा और बैंगन अच्छा खासा नमकीन हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने दोनों बैंगन को काट लिया, पर मैं कम ही बनाऊंगी, आपको दिखाती हूँ। और अब हमने क्या किया, दो बड़े चम्मच हमने बेसन ले लिया। और बेसन का घोल थोड़ा मैं ज़्यादा बनाती हूँ, क्योंकि इसके बाद आपको इसी में एक और रेसिपी बना के दिखा दूँगी। और उसे पाँच से दस मिनट फेंटिए। जितना बे-, बेसन को आप फेंटेंगे
उतना ही क्रिस्पी होगा।
तो बेसन को हमें फेंटना है। और एक बात का ध्यान रखिए, कब को कभी भी आप बेसन को फेंटे तो ये ध्यान रखना है कि उसमें नमक हल्दी पहले ना डालें।
बेसन को,
और अब उसमें हमने क्या किया, हाफ उसी चम्मच से हाफ चम्मच हमने चावल का आटा डाल दिया। अगर चावल का आटा ना हो तो आप सूजी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन लेकिन उसे पहले आप एक बार मिक्सी में पीस लीजिएगा और फाइन उसका बिल्कुल मोटा सूजी नहीं हो, ना हो के पतला हो। और उसके बाद इसमें हम क्या करेंगे, हाफ टेबल स्पून से भी कम हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम उसमें नमक डाल देंगे। और नमक डालने के बाद ही इसमें देखिए हमने थोड़ा थोड़ा सा धनिया की पत्ती डाल दी, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और डालने के बाद वन टेबल स्पून हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया। आलू का जब मैं मसाला बना रही थी तो उसमें अदरक लहसुन हमने नहीं डाला, इसलिए नहीं डाला कि उसमें अंदर से कच्चा स्वाद आएगा। तो बेसन के में डाल देने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और अच्छे बढ़िया से हमें फेंटना है। बेसन को जितना फेंटेंगे उतना ही बढ़िया होगा। और इसमें हमने थोड़ा चाट मसाला डाल दिया और इसे जितना ज़्यादा आप फेंटेंगे उतना ही बढ़िया टेस्ट फ्लॉपी होगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। बढ़िया अगर फेंटा नहीं हो तो अच्छा नहीं। इसे क्या करेंगे, आप पहले कपड़े से सुखा सकते हैं और नहीं तो अच्छी तरह पानी निचोड़ के आप निकाल लीजिए। और फिर देखिए मैं इसमें कैसे भरती हूँ। तो पहले एक उसका स्लाइस हम लेंगे और स्लाइस लेने के बाद में देखिए बेसन भी हमारा तैयार हो गया, आलू भी हमारा तैयार है। और अब मैं इसे स्लाइस में स्टफिंग कैसे करती हूँ ये मैं आपको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हम एक टुकड़ा ले लेंगे और लेके और चम्मच के सहायता से हमें बहुत ज़्यादा आलू नहीं लगाना है, नहीं तो ये ऑलरेडी बहुत मोटा हो जाएगा। तो एक पतला सा हम उस पर लेयर डाल देंगे। तो देख सकते हैं हमने इसमें पतला सा एक लेयर लगाया और दूसरे फिर दूसरे स्लाइस को इसके ऊपर से हम ढक देंगे। तो इस प्रकार हम जितना हमें बनाना है उतना हम बना के पहले रख देंगे। तो ये हमने दूसरा स्लाइस भी ले लिया और इसे हम बना के और इसे भी हम रख देंगे। इस प्रकार जितने भी बैगन हमारे पास हैं और जितना हमें बनाना है हम उतना बना के इसे रखेंगे। और अब चलेंगे हम गैस की तरफ। देखिए हमने सारे ही बना लिए जितना हमें बनाना है। अब अब हम चलेंगे गैस की तरफ। उससे पहले क्या करेंगे, हम हाफ टेबल स्पून इसमें बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा, आप दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं। डाल के इसे अच्छी तरह से हमें फेंट देना है। इसके बाद हमें यूज़ करना है। तो ये हमने फेंट दिया और अब चलेंगे। ये देखिए हमने तेल गरम करने के लिए रखा था और तेल हमारा बहुत गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम में हमने गरम किया और उसे फिर लो कर दिया। और करने के बाद में पहले एक बार पलट देंगे, उसके बाद से फिर मीडियम कर देंगे। तो ये लीजिए अच्छी तरह से हमने लपेटा और उसमें डाल दिया।
और ऐसे करके हमें जितना पीस आपके कढ़ाई में अट सकता है आप उतना डाल दीजिए। और डालने के बाद जब लगे कि एक तरफ से सिक गया है और अब फ्लेम को मीडियम रखें और सिक गया तो हम इसे पलट देंगे। और आपको तो पता ही है बेसन का घोल अगर हल्का सा भी पतला हो गया तो वो थोड़ा सा बाहर निकलता है। वैसे भी बैगन के जो हम साइड में, अ, बेसन लगाते हैं वो पूरी तरह से चिपकता नहीं है और बहुत मोटा घोल बनाने से ही चिपकेगा। तो ऑलरेडी तो ये ऐसे ही मोटा है, तो और इसलिए इसे देखिए उलटते पलटते हुए हमें गोल्डन कलर करना है। ये रियली खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। आपने ये रेसिपी कहीं नहीं देखी होगी। आ, और क्या आपके घर में हो सकता है बनता हो, तो किस किस के घर में ये रेसिपी बनती है प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। और जब दोनों तरफ से सिक जाए तो एक फोक के सहायता से हमें इसमें होल करना है। उससे क्या होता है अंदर तक बहुत ही बढ़िया। वैसे भी बैंगन तो, तो हल्का सा ही आ, ग-, तेल में डालते ही पक जाता है, फिर भी आप उसमें फोक डाल देंगे तो उससे बहुत ही कुरकुरा होगा। और ये देखिए गोल्डन कलर मस्त कलर बन के निकला है और आप देख के ही समझ सकते हैं कि ये खाने में कितना ही बढ़िया लग रहा होगा। तो अब मैं आपको ये दिखाऊंगी कि जो स्टफिंग हमने बनाया था उसमें से थोड़े से बच गए थे, तो उसे हमने क्या किया, देखिए aalu bada बना लेंगे तो उसमें हमने और धनिया की पत्ती डाल दी और थोड़ी सी ब-, बारीक काट के हमने प्याज डाल दिया और तो चूँकि प्याज डाले तो नमक भी थोड़ा सा हमें उसमें ऐड कर दिया और नमक ऐड करने के बाद थोड़ी सी हमने धनिया पाउडर डाल दी, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा। और ऑलरेडी इस आलू में हमने तो पहले ही चाट मसाला डाल रखा है। तो ये देखिए हाथों में हमने तेल लगाया और इसे हम जितना ही अब बड़े-बड़े साइज में अच्छा सा बनाएंगे देखने में वो बहुत ही अच्छा लगेगा। आप छोटे-छोटे भी बना सकते हैं। तो जो स्टफिंग बना है उसमें हमने ये चार आलू के पकौड़े बना लिए। तो इसे हमें बिहार में aloo chap बोलते हैं। तो आप उसी हिसाब देखिए ये हमने aloo chap बनाया। तो इसे हमने हाथों पे हल्का तेल लगाया और गोल गोल बना लिया। और अब देखिए इसे हम फ्राई करके दिखाते हैं कि ये देखने में कितना ही बढ़िया लगेगा और खाने में तो बहुत ही मस्त। ये गर्म खाइए या ठंडा खाइए, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये लीजिए अब मैं कढ़ाई के पास आ गई और उस ध्यान रखना है इसे हाथों के सहायता से ना डालें, चम्मच से डालें, नहीं तो एक तरफ उंगली का निशान भी हो जाता है और बेसन भी छोड़ देता है। तो इसे हमें चम्मच के सहायता से ही डालना होगा ताकि चम्मच में हम ल-, इसे लपेटें और चम्मच से उठा के रख दें, तो ये ज़्यादा बढ़िया बन होगा। और ऊपर से हमें बहुत ज़्यादा देखिए हमने तेल भी नहीं डाल रखा है कढ़ाई में, तो इस प्रकार डालें। aloo chap को हमेशा ऐसे ही डालें। बैगन चूँकि बड़ा होता है उसे डालने में दिक्कत आती है, अन्यथा बैगन को भी अगर आप बड़े चम्मच से डालें तो वैसे भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने डाल दिया और वैसे करके हमने चार बनाए थे, चार एक साथ हमने डाल दिया और उसे भी उलटते पलटते हुए हमें गोल्डन कलर करना है और खाने में ये बहुत ही मस्त। तो इस प्रकार आपको हमारी रेसिपी कैसी लगती है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और आपको पसंद आती हो तो आप लाइक सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड फैमिली में भी शेयर कर दें। तो ये देखिए हमने दो तरह के रेसिपी तैयार कर लिए। ये हमने स्टफ बैंगन बनाया और साथ में हमने आलू बड़ा भी बना दिया। ये मैं आपको काट के दिखाती हूँ, अंदर कितना ही मस्त आलू भरा है और बहुत ही खाने में मस्त। तो ये लीजिए, हमारी रेसिपी तैयार है और आप लोगों के लिए हमने सर्व कर दिया है। तो लास्ट में मैं अब आपको इसका आवाज़ सुनाती हूँ, ये कितना ही क्रिस्पी बना है। तो ये देखिए, ये कितना ही क्रिस्पी है चारों तरफ से, और आप देख रहे हैं अंदर में बैंगन के स्टफिंग भी भरा है, पर ये टूटा भी नहीं है। आलू भी बहुत मस्त और बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो चलिए अपने घर में भी बनाइए।